तो हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब देखिए आज यहाँ पर बनने जा रहा है वेडिंग केक जी हाँ यह यह वेडिंग केक का ओर्डर मुझे मेला पहली बार यह वेडिंग केक बनाने जा रही हूँ फ्रेंड्स तो जुड़े रही है और देखिए कि कैसे बनाया मैंने यह शे पाउंड का वेडिंग केक, तो मुझे शे पाउंड का वेडिंग केक बनाना था फ्रेंड्स, और मैं पहली बार बना रही थी, तो थोड़ा डर भी लग रहा था, लेकिन हमें हिम्मत तो करना है, काम को आगए बढ़ाना है तो, पर चलिए हम लोग इसको बनाना शुरू क तो जो गुलाई है वो की तू 8 इंच है, और चोटे वाले की 6 इंच है, बड़े वाले में मैंने 4 पाउंड बेग किया, मतलब 2-2 कप करके 2ज़े सम्न गढ़ता से. तो कम से कम 1.40 g एक कप के लिए juste 1 पाूंड के लिए, मैंने लिया था प्राइमिक्स को 1 कप एक कप में 1.40 g तो यहां पहले ढ़ी 2 Пाूंड एधर और यह 1.4 g इंदर 3 जबा estranूद एधर 3 पाूंड और एधर 3 पाूंड कर लिए, मैंने 5 पाूंड करके, और यह cherry आपको मिल जाएगा मार्केट में और यह बीज वाला cherry रहता है देखिए बहुत टेस्टी रखता है यह खाने में और यह syrup में डूबा हुआ रहता है तो इसी syrup का न हम लोग इस्तेमाद करेंगे इसमें से निकालके स्पॉंज को सोक कराने के लिए देखिए बड़े साइज का एक हमें बोर्ड लेना पड़ेगा ताकि आपका बेस जो है नीचे का पूरा अच्छे से आएगा तो वह से हिसाब से आप देख लीजिएगा और बेस अपना सेलेक्ट कर लीजिएगा फ्रेंट्स देखिए यहाँ विप क्रीम में बोर्ड के उपर पहले लगा रही हूँ थोड़े अच्छे से लगाएंगे ना क्योंकि हमार केक है बड़ा बहुत अच्छे से नीचे पकड़ आएगा इसमें और यहाँ पर देखिए चैरी वाला सिरप को यहाँ पर निकाल लिया है देखिए इसी से सोक कर अब हम लोग लेयर में कट कर लिये हैं केक को लेयर जब काटिएगा तो बहुत मोटा भी मत काटिएगा और बहुत पतला भी मत काट दीजिएगा तो यहाँ के लेयर को रखने के बाद हम लोग यहाँ पर चैरी वाला सिरप को डाल रहे हैं तो यहाँ पर चैरी वाला सिरप अच्छे से सोख करा देंगे और उसके बाद फिर से हम लोग क्रीम को यहां डालेंगे क्रीम को डालने के बाद बराबर से फैलाएंगे देखिए यह जो हमारा केक बने जा रहा है ना ब्लैक फॉरेस्ट का पूरा लेरिंग भी यां सीखिए आप क्रीम को हम लोग अप्लाई कर दिया है देखिए बड़ा वाला बेस नीचे मतलब की जो बार चौड़ा वाला बनाया था ना आठ इंच वाले मोल्ड में उसका भी लेरिंग चल रहा है तो देखिए यहां पर क्रीम को बराबर से लगा दिया और अब हम लोग इस पर गनाश डाल रहे हैं मोडे चौकलेट को इस्तिमाल किया है फ्रेश क्रीम के साथ गरम क्रीम में हमने मोडे चौकलेट को मतलब डाला है बराबर मातर में और क्रीम और चौकलेट बराबर मातर में जरूरी है क्योंकि यह ब्लैक फॉरेस्ट बन रहा है न तो इसमें चेरी होना चाहिए तो फ्रेंट्स यहां पर देखिए चेरी को फिलान देने के बाद यहां चॉप किया हूँ चॉकलेट भी रखे हैं मॉड़े का ही चॉकलेट है चॉप का लिया है देखिए कुछ इस तरह से और इसको हम लोग थोड़ा डालेंगे लेयर में तो लेयर में क्या क्या डाला है आपने देखा क्रीम गणाश चॉकलेट चॉप किया हूँ और कटीवी चेरी नेक्स्ट फिर से हम लोग लेयर रख रहे हैं आपने हमने जो भी मतलब नीचे चार पाउंड का जो बड़ा बेस में बनाया है बड़े वाले मोल्ड में जो स्पॉंज बनाया उसका पूरा लेयरिंग अभी पहले कर लेते हैं यहां पर देखिए बीच बीच में थोड़ा समय गैप को भी बढ़ते जा रही हूं साहिट से और फिर ऊपर में हम लोग चेरी बाला सीरप डाल दिया और फिर से क्रीम तो लेयरिंग में देखिए आपको यही रखना है यहां पर देखिए हमने गनाश फिर से डाला और बहुत अच्छे से चैरी को भी डालेंगे फिर चॉक्रेट को डाल रहा है चॉप किया हूँए तो बहुत ही चॉक्रेटी बनेगा तो भाई जिन्होंने और तो उनको मतलब ऐसा बना करके देना है कि नेक्स्ट वो मुझे को ओडर दे अच्छा लगे उनको चैरी काटने में मेरे हस्बेड ने भी मेरी हेल्प की और कुछ कुछ काम जो मैं मुझे हेल्प की ज़रूरती अच्छा था कि वो आज ज्यूटी पर मतलब घर पे ही थे केक को जल्दी से त्यार कर लेते हैं तो देखिए यहाँ पर लेयर रख रहे हैं और लेयर रखने के बाद फिर से यहाँ पर हमने क्रीम को साइड में लगाया और फिर से यहाँ पर हम लोग विप क्रीम को लगा रहे हैं तो विप क्रीम की भी रेसिपी ना चैनल पर है जाक आप इंच वाले मोल्ड का जोेह वाले बड़े मोल्ड का टो फ्रेंट्स यहां मैं है ऩाफैपिंग बैग में हम ने यह विपक्रीम को और इसी सबसे आप है मतलब क्रीम को ही दबाते हुए हमने जो लगाया ना क्रम सब दब गए है इसलिए दिक्कत नहीं होगा तो फाइनल आइसिंग के लिए क्रीम लगा दिया है देखिए और पैलेट नाइप से कर रही हूं इसको चिकना तो एक मोटी लेयर क्रीम की लगाना पड़ेगा फाइनल जब तक कि आपका शार्प एज नहीं आ जाता है और यह चीज ना बहुत जरूरी है जब भी आप केक बनाते है न तो इस बात का ध्यान रखिए कि शार्प एज आना चाहिए और बिल्कुल प्रोफेशनल नजर आना चाहिए आपका केक जैसा ऐसा वैसा केक जैसा भी मतब कहीं से उठा ऐसा नहीं होना चाहिए इसे क्या होता है न कि आपका केक प्रोफेशनल नजर नहीं आता है और लोगों को पसंद नहीं आएगा तो इस बात का धिहान रखिएगा दोस्तों महनत करिए जरूर होगा अपर न अब छोटा वाला मुझे बनाना है तो यहां पर द बेस होता है न केक का उसी को मैंने थोड़ा सा और कट कर लिया है दिखलाती हूं आपको कि वो मैंने कैसे किया है ऐलमूनियम फॉयल इसली लगाया है ताकि वो पानी सोक ना कर ले जब केक के अंदर रहे तो पाउंड वाला जो केक का बोड होता है ना उसी को मैंने थोड़ हमारा मतलब की ऊपर वाला टू टेयर में बन रहा है तो ऊपर वाला टेयर जो रहेगा ना उतना ही छोटा मेंने काटा एलमूनियम फॉल जरूर लगा दीजिएगा इससे क्या होगा ना कि जब हम लोग उसको केक के अंदर रखेंगे ना तो पानी सोक नहीं करेगा हमारा बोड तो यह रहा और इस पे लगा दिया हमने क्रीम यहाँ पर देखिए अब जो हमने 6 इंच वाले मोलने में किया था ना उसको त्यार कर रहे हैं तो जो बेस है मतब केक का जो बोड ना वो बिल्कुर उसके बराबर आ गया देखिए और ऐसा मैंने क्यों किया वो आगया आपको आप देख लिजेगा समझ में आ जाएगा आपको तो यहाँ पर देखिए मैंने चेरी सिरप सोक कर आया फिर से क्री तो हमारा जो इसमें लेयरिंग होगा ना सेम लेयरिंग होगा कुछ दूसरा नहीं होने वाला है क्योंकि पूरा का पूरा उन्हें ब्लैक फॉरेस्ट में चाहिए तो इसका भी लेयरिंग वैसे ही होगा मतलब क्रीम लगेगा और उसके बाद चॉकलेट गनाश लगेगा य यहां पकर लिया गनाश डालेंगे बराबर फेलाएंगे और उसके बाद फिर हम लोग चैरी डालेंगे और फिर चॉप किया हुआ चॉकलेट डालेंगे तो लेयरिंग हमने ऐसे ही उसमें भी किया था ऐसे ही इसमें भी करेंगे तो फ्रेंड्स अगर में न पूरा धीरे धीरे प्रोसेस दिख लाती नहीं तो बहुत टाइम लग जाता देखिए सेकंड वाला लेयर रख रही हूं तो इसलिए थोड़ा स्पीड में भी चलाना पड़ा देखिए आपके पाद भी इतना टाइम नहीं है कि आप इतना लंबा वीजियो देख पाएं क्योंकि केक बड़ा था वीजियो लंबा हो जाता इसलिए थोड़ा सा स्पीड में चला दिया है कहीं कहीं जितना भी लेयर हमने कट किया है मतलब 6 इंच वाले मोल्ड में जो बेक किया था उसमें जितना भी लेयर कट हमने किया है सबका लेयरिंग ऐसे ही होगा देखिए जब तक हमारा लेयर यहां खतम नहीं हो जाता तो उधर 4 पौंड का बन गया है जो बड़ा वाला है और इधर 2 पौंड का बन रहा है तो मतलब हो जाएगा टोटल हमारा 6 पौंड डिजाइन उन्होंने भेजा था और उसी डिजाइन को ही बोला था कि बनाए तो मैंने कोशिस किया वैसे ही बनाने का बहुत पसंद आया लेकिन कस्टोमर को उन्होंने मतलब बताया कि बहुत ही टेस्टी बनाता केक और बहुत खुशते वो तो फ्रेंट्स यहाँ पर देखिए लेरिंग हमारी वैसी हो रही है जब तक हमारा पूरा लेर खतम नहीं हो जाता मैं करती जा रही हूँ और साइड में ना करम कोटिंग भी करती जा रही हो अब यहाँ पर लगता है मेरे को लेयर खतम हो गया तो चलिए इसको हम लोग फाइनल आइसिंग करके खतम करते हैं इसका भी काम यह हमने लगा दिया क्रीं को piping bag से और इसे कर लेंगे चिकना देखए इसको हम लोग करके इसका भी काम खतम कर लेंगे देखए ये हो चुका आइस क्राइबर से सैट में कर लिया ओपर कर लिया और यह देखए मेरे हाथों में है इसको बोलते हैं डाविल्स और ये देखिए मोटे ना प्लास्टिक का बना हुआ है इतने बड़े बड़े साइज का है लंबा लंबा है मेरे पास ये और इसको हम लोगो जरूरत पड़ेगा फ्रेंड्स क्योंकि हमारे पास जो केक है बहुत ही बड़ा है उंचा है ले जाते वाला टेर रहेगा केक का देखिए यहां पर लोग निशान ले लेंगे इतने दूर तक जा रहा है हमारे केक में तो वहां निशान ले लीजिए और इतना बड़ा बड़ा हमें कट करना है जितना भी डाविल आपको डालना है इतना बड़ा बड़ा आपको कट कर लेना है म देखिए ऐसा हमें पांच कट करना है मतलब पांच में डालूंगी यहां पे देखिए मैंने पांच कट कर लिया है और पांचो को अम लोग डालें में देखिए यह केक को बिल्कुल स्टेबल रखेगा और कहीं ले जाने के टाइम पर भी केक जो है इधार उदर नहीं होगा तूटे गने गिरे गनी तो यह सेफटी के लिए अगर आप इतना बड़ा केक बना रहें तो जरूर इसको डालिए और डॉबल बोल के आता है पेपर वाला भी आता है लेकिन यहां मैंने प्लास्टिक वाला इस्तिमाल किया तो यहां पर देखिए मैंने पांच मेंने लगा है इस पे हम लोग थोड़ा सा क्रीम अपलाई कर देंगे और देखिए यहां पे क्रीम अपलाई हो गया यह नीचे वाला जो है केक का हमारा नीचे वाला टियर है और यहां रहा ऊपर वाला तो मेरे हजबन ने भी थोड़ी हेल्प की जैसे कि मैंने कहा ना कि आज वो कर लिए अगर वो नहीं होते ना तो आज मेरे को ही इसको कापते डरते हुए कर नहीं पड़ता लेकिन यहां पर हो गया और जो मतब की थोड़ा बहुत खराब हो है क्रीम उसको हम बस चोटा वाला पैलेट नाइफ इस्तिमाल करिए और क्रीम को लगा लिजिए जहां जहां क्रीम हो बस फिल कर दीजिए और यहां पर आप चिकना कर लिजिए फिर से देखें यहां पर चोटे पैलेट नाइफ से पहले हलका फुलका हमने जो भी भरना था भर लिया चिकना कर लिया देखेंगा बिल्कुल भी खराब नहीं लगेगा और यहां स्क्रैपर चला दिया बराबर हो गया फ्रेंट देखेंगे अब लग रहा है कि खराब हुआ था हमारा कहीं से देखेंगे एक बाड़ा मैं ले रही हूँ देखेंगे लंबा वाला मैं ले रही हूँ और पहले डाल के देख ले रही हूँ यहां पर डाल दिया मैंने जो छोटा वाला ऐलमूनियम फॉयल वाला हमने लगाया था ना बेस उसको मैंने हटाया नहीं है वो केक के साथ ही अंदर में चला गया है मतलब उपर वाले टीर के नीचे ही है देखिए एक डॉबल मैंने यहां डाल दिया काट करके देखा आपने सिर्फ मैं एक ही डॉबल महाँ पर डाली उपर में मुझे नहीं लगा कि और ज़रुवत पड़ेगी नीचे तो हमने पांच डाला है ना तो उपर एक ही डाला यहां चॉप किया हुआ चॉकलेट हम लोग डाल दे रहें देखिए ऐसे छिड़क छिड़क के डालिएगा ना समय आपको करना है यह चीज और फ्रेंड्स हाँ जो मैंने अल्मूनियम फॉयल आपको दिखलाया था ना सॉरी अल्मूनियम फॉयल में रैप किया हुआ जो बेस दिखलाया था ना वह चोटा ऊपर वाला टियर के ठीक नीचे ही है उसको मैंने हटाया नहीं है यहीं अंदर ही डाल दिया है साथ में और ताकि मतलब स्टेबल रहे अब देखिए हमने डाल दिया पूरे में चॉकलेट छिट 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 के और ऊपर भी थोड़ा सा डाल दे रहें तो हमें ना इस पर डिजाइन भी बनाना है इसलिए चॉकलेट थोड़ा हिसाब से कॉर्णेर पर डाल रहे है तो बिल कुल बीच में सेंटर पे हम थोड़ा सा जादा चॉकलेट डाल दिये इसलिए चौप किएवे चॉकलेट को उंगलियों की मदद से हलका हलका सा प्रेस कर रही हूँ क्योंकि यहाँ पे हमारा डिजाइन बनेगा इसलिए बीच में अच्छे से बहर दिया है चॉकलेट जैसा उन्होंने इमेज भेजा था तो ऐसे ही था देखिए वन इनोजल से कुछ इस तरह का डिजाइन मैंने उधर से स्टार्ट किया था बनाना जो कि मैं नहीं दिखा पाई आपको देखिए यहाँ पर मैं बनाते जा रही हूँ कौरनर पर यह डिजाइन बनेगा वन इनोजल को प्रेस करना है उठाना है तो फोटो में ऐसे ही था तो मुझे भी ऐसे ही बनाना होगा तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर भी हमें बनाना है तो यहाँ पर भी हम लोग इसको बना रहा है थोड़ा थोड़ा दूरी पर इसक मेरे हाथ में इसी से मैं पूरा काम कर रही हूँ देखिए फ्रेंट्स वनी नोजल से मैंने नीचे बॉर्डर भी कर दिया वो मैं आपको दिखलानी पाई और चेरी को देखिए कैन चेरी को ही इस्तिमाल कर रहे है यहाँ पर एक एक डिजाइन छोड़ के लगा रहे है देखिए एक एक डिजाइन छोड़ के लगा रहे है चेरी को तो यह हो गया चेरी नीचे भी लगाना है इसके हर एक डिजाइन में चेरी लग रहा है उपर एक एक छोड़ के लगाया था यह हो चुगा cherry लगाने के बाद हमारा cake ready तो दोस्तो यही design था मैंने बना दिया आप चाहे तो इसके उपर कोई tag बगरा दे सकते हैं और यह wedding के लिए यह cake बनाया गया था तो tag बगरा अलग से दे दिया जाएगा इसी के साथ तो friends तयार है हमारा यह 6 pound का wedding cake तो उमीद करती हूँ आप बहुत कुछ इसमें सीख पाए होंगे और अगर आपके कोई सवाल है तो comment section में पूछेगा और यह cake मेरा ready हो गया था और मुझे इसको रख के set करने अभी फ्रीज में रखना था तो इसको मैंने फ्रीज में रख करके मैं निकल गई थी शादी अटेंट करने जब वो लोग आए तो फिर यह cake उनको मैंने दिया तो friends बतलाइए कि cake आपको कैसा लगा मुझे ब्लैक फॉरेस्ट काना टेस्ट बहुत पसंद है जब चेरी और चॉकलेट बीच में आता है वो मुझे को बहुत पसंद आता है और सीली टेस्टी बनता यह cake इसका pricing का सवाल है तो friends आपको इसका अच्छा खासा rate लेना चाहिए क्योंकि महनत आपकी इसमें बहुत है साथ ही आपको पूरा material का खर्चा भी निकालना होगा अपनी महनत का खर्चा निकालना होगा और wedding cake वैसे भी महंगा बिकता है तो उस तरह से देखिए तो आप सारा खर्चा निकालने के बाद अपना महनत जोडने के बाद अच्छा खासा चार्ज करिएगा अगर आप इस तरह का cake बनाते हैं तो आप भी ट्राइग करिए चलिए मिलते हैं लोग नेक्स्ट वीडियो में फिर से बहुत सी जनकारी आपके लिए रहेगी वीडियो में तो सपोर्ट जरूर करिए फ्रेंड्स आप लोग के सपोर्ट की बहुत जरूरत है चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर से बाई बाई थेंक यू